हेलो गाइस, मेरा नाम है रवि और Study Glows में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आपने देखा होगा कि इंडिया में स्टार्टअप कल्चर बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है। आज हर कोई फाउंडर बनना चाहता है, हर कोई मिलियन डॉलर बिलियन डॉलर पैसे कमाना चाहता है और हर कोई यूनिकॉर्न बनाना चाहता है। इंडिया में सौ से ज़्यादा यूनिकॉर्न भी हो चुके हैं, लेकिन कुछ प्रॉब्लम है, कुछ ये नियम नहीं मानते हैं और जिसकी वजह से बड़ी-बड़ी कंपनियां डूब जाती हैं, जिससे इन्वेस्टर का पैसा भी डूबता है, लोगों का विश्वास भी टूटता है और कहीं ना कहीं जो उसमें अपना जीवन लगाते हैं, समय लगाते हैं, वो भी टूट जाते हैं। अगर हम दोस्तों बात करें यस बैंक, ऐसे बहुत सारी हुए हैं, मतलब फॉल्ट हुए हैं, गलतियां हुई हैं, जिससे बड़ी-बड़ी कंपनियां बहुत बड़े-बड़े पैसे खत्म हो गए, जीरो हो गए। अगर हम Byju's की अगर हम बात करें, अगर आप देखेंगे तो एक टाइम पे इनकी जो वैल्यूएशन थी 22 बिलियन डॉलर थी। <coughs> स्टार्टअप की दुनिया में Byju's बहुत बड़ा नाम था, 22 बिलियन डॉलर, वो भी एक एडटेक कंपनी जो इतनी बड़ी हो चुकी थी, लेकिन आज उसकी वैल्यूएशन आप जान के हैरान हो जाएंगे, सिर्फ सिर्फ 250 मिलियन डॉलर है। कितना? 22 बिलियन से 1 बिलियन नहीं हुआ, 500 मिलियन नहीं, 250 मिलियन डॉलर। आखिर उन्होंने गलतियां क्या की जो आज ये ऐसी नौबत देख रहे हैं? दोस्तों, हमारे इस समाज में मैं मतलब लोगों को भले बुरा लगेगा, लेकिन आपने एक चीज़ देखी होगी कि कोई भी प्रॉब्लम है ना, उसको आप सॉल्व करते हैं। और क्या सिर्फ प्रॉब्लम सॉल्व करके ही पैसा कमाया जा सकता है? प्रोडक्ट दे के भी पैसा कमाया जा सकता है, सर्विस दे के भी पैसा कमाया, आर्ट से पैसा कमाया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि आप प्रॉब्लम सॉल्व करें तो ही आप पैसा कमाएं और छोटी सी बस प्रॉब्लम ढूंढते रहें, कहीं से प्रॉब्लम मिले, कहीं मिले, कहीं मिले, मिले, और कोई मिल गया, कोई, कोई भी प्रॉब्लम मिल गया, कोई इंसान फल नहीं खा पाता है तो फल काट के उनको देंगे, जैसे शार्क टैंक में आता है फलहारी करके, ये स्टार्टअप अपना हो गया। कुछ भी हो गया, स्टार्टअप करना है। अरे स्टार्टअप क्यों करना है पहले ये हो, होना चाहिए, और दूसरा उस स्टार्टअप से लोगों को क्या फ़ायदा है ये होना चाहिए। क्या सिनेमा कोई प्रॉब्लम सॉल्व करता है? नहीं, वो इंटरटेन करता है। पैसे कमाता है कि नहीं कमाता? वो बहुत पैसे कमाते हैं, क्रिकेट बहुत पैसे कमाते हैं, फूड सेक्टर में बहुत पैसे हैं, क्लॉथिंग सेक्टर में बहुत पैसे हैं, एसेसरीज में बहुत सारे पैसे हैं। लेकिन ये स्टार्टअप कल्चर है ना, वो ऐसा स्टार्टअप कल्चर का मतलब समझ लीजिए प्रॉब्लम सॉल्विंग, बस प्रॉब्लम सॉल्विंग कर, प्रॉब्लम सॉल्व करना है। प्रॉब्लम क्या सॉल्व करना है? चप्पल पहनने में दिक्कत हो रही थी, उसके लिए भी स्टार्टअप बना दो, ये चप्पल पहनाएंगे, पचास रुपये इस पर लेंगे, कोई देगा? घंटा कोई देगा, कोई नहीं देने वाला। और यही प्रॉब्लम है हमारे आज के स्टार्टअप के साथ। ये कुछ गलतियां करते हैं। कुछ इंडिया टाइम्स का आर्टिकल था दोस्तों, और उस आर्टिकल के बारे में बात करेंगे। उनका पिक्चर मैं यहाँ पे नहीं ले पाया क्योंकि जब क्रॉप करते हैं तो नहीं आता है इंडिया टाइम्स का, ठीक है। तो यहाँ पे उस पॉइंट को मैंने नोट किया है, उस पॉइंट को हम समझेंगे, आखिर ये क्या-क्या गलतियाँ करते हैं उसको भी हम यहाँ पे समझेंगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि हमारा फ्लो का कोर्स है, इसे आप जरूर अवेल करें, और आप अवेल करते भी हैं, बहुत अच्छा लगता है कि कई हज़ार लोग इसको लिए हैं, बहुत अच्छा मुझे लगता है। दोस्तों फ्लो का जो कोर्स है ना, हमारा मकसद ही यही था। क्या मकसद था? जब इसको हमने लॉन्च किया, हमारा मकसद था कि लोगों की लाइफ हम बदल देंगे, उन बच्चों की प्रॉब्लम समझेंगे जिनको सच में प्रॉब्लम होती है चीज़ों को करने में। वो आम मतलब वो जैसे जो टॉपर होता है वो क्विक पढ़ा फट से एग्जाम क्रैक कर लिया, लेकिन कितने लोग हैं ना इतना मेहनत करते हैं इसके बावजूद भी एग्जाम क्रैक नहीं होता है। इसी प्रॉब्लम को देखते हुए हम फ्लो का कोर्स लाए थे, क्योंकि दोस्तों यही कोर्स सिल्वा मेथड ये सब बाहर लाखों रुपए के मिलते हैं। हमने सोचा क्यों ना इसे इंडिया में लाएँ, महज दो सौ निन्यानवे में लाएँ और हिंदी भाषा में लाएँ, ठीक है। तो दोस्तों बारह घंटे प्लस का ये कोर्स है और मैं आपको दोस्तों बता दूँ इतना बेहतरीन कोर्स आपने कभी नहीं देखा होगा। आप लाखों रुपए खर्च करते हैं पढ़ाई में, ठीक है, तो आप दो सौ निन्यानवे यहाँ खर्च करके देखिए, आपकी टाइम जो है वो बच जाएगी, एफिशिएंसी आपकी पाँच गुना यहाँ पे हो जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पे पॉइंट की हम बात करें, जो पहला पॉइंट है सेल्फ सेंटर प्रमोटर। आपने दोस्तों एक चीज देखा होगा, ठीक है, कि कुछ कंपनियाँ हैं जो कंपनी ब्रांड के रूप में है, ठीक है, उनका मतलब खुद के, खुद की कंपनी का अपना एक ब्रांड है। जैसे हम, हम बात करें टाटा, ठीक है, तो टाटा, ठीक है, टाटा के बारे में लोग जानते हैं, लेकिन वो टाटा अपने आप में एक ब्रांड है, ठीक है, हाँ भैया क्वालिटी इनकी अच्छी है। जैसे हल्दीराम का नमकीन खाते हैं तो हल्दीराम के जो नमकीन के फाउंडर हैं उनका आप नहीं, नाम नहीं जानते होंगे, लेकिन हल्दीराम अपने आप में ब्रांड है, क्वालिटी वाइज ये ब्रांड है, ठीक है। लेकिन कुछ वहीं पे होते हैं जो सेल्फ सेंटर प्रमोटर होते हैं। जैसे अगर उनका ज़्यादा स्टेक है कंपनी में तो वो क्या करते हैं, खुद को बाहर लाते हैं, खुद को दिखाते हैं हम ही हैं, हम ही हैं, हम ही हैं, और जब उनका नाम खराब होता है तो पूरी कंपनी डूब जाती है। और इसी वजह से प्रॉब्लम क्या होती है, जब उनका नाम खराब होता है, ठीक है, तो जो शेयर होल्डर होते हैं, जो बड़े शेयर होल्डर होते हैं, वो चाहते हैं कि इस बंदे को हटाया जाए, वरना ये कंपनी को डुबा देगा। जैसे कि दोस्तों अगर हम बात करें, जैसे कि दोस्तों अगर हम बात करें कि हम बात करें भारत पे की, तो भारत पे में भी अगर आप देखेंगे तो अश्नीर ग्रोवर क्या थे, उसका प्रमुख चेहरा थे। हालाँकि वो देखा जाए तो इन्वेस्टर थे, एक तरीके से उन्होंने पैसा डाला था, ठीक है, टेक्नोलॉजी किसी ने और, और ने बनाई थी, इन्होंने पैसे लाए थे, ठीक है, काम इन्होंने बढ़िया किया, लेकिन सेल्फ प्रमोटर थे। और जब इनका नाम खराब हुआ तो कंपनी पूरी खत्म हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे बहुत सारे कंपनियाँ ऐसी होती हैं जो क्या कहते हैं, खुद को ही प्रमोट, खुद को ही सामने रखती हैं, ठीक है, और ये बहुत बड़ी गलती होती है यहाँ पे। एक सेकंड दोस्तों, ठीक है, और ये बहुत बड़ी यहाँ पे गलती होती है। दूसरा दोस्तों यहाँ पे क्या है, ग्रोथ एट ऑल कॉस्ट। 2022 में दोस्तों बायजू ने क्या किया था, गलती की थी। गलती ये था कि मिलियन डॉलर दे के लियोनेल मेसी को इन्होंने क्या किया था, अपने कंपनी में ऐड के लिए इन्होंने रखा था। नाम बहुत हुआ, अरे वाह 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 वाह, इतने बड़े लोगों को हायर कर रहे हैं, इन्होंने बहुत पैसे खर्च किए। मतलब इनका एक सिस्टम था कि हमको ग्रोथ एट ऑल कॉस्ट चाहिए, हमको ग्रोथ चाहिए ही चाहिए, ठीक है। जैसे बहुत सारी कंपनियाँ होती हैं उनको पैसे मिलते हैं, उनके इन्वेस्टर उनके पीछे पैसे लगा रहे हैं, बाहर के पैसे आ रहे हैं, ठीक है। बाईस बिलियन डॉलर की वैल्यूएशन पे इन्होंने पैसे उठाए थे, ये पैसा इस पे, ए, ए, मतलब पैसा खर्च कर रहे हैं, खर्च शाहरुख खान पे इन सब पे पैसा खर्च कर रहे हैं। एक कंपनी इन्हीं के सेक्टर में दोस्तों, जैसे एलन की हम बात करें, ठीक है, आई दृष्टि की हम बात करें या फिर हम फिजिक्स वल्ला की बात करें, ये लोग भी इसमें हैं, लेकिन इन्होंने कभी मार्केटिंग में बहुत स्पेंड नहीं किया। इनका मतलब ये मेन था, देखिए पढ़ाई के सिस्टम में क्या होता है कि बच्चे क्वालिटी चाहिए, उनको क्वालिटी अगर मिलेगी तो आपके पास आएंगे, ठीक है। क्वालिटी नहीं है, आप कितना भी सस्ता दे लें, कितना भी मार्केटिंग कर लें, लोग नहीं आएंगे, ठीक है, क्योंकि बच्चों का जी-, जीवन दांव पे लगा होता है। वहीं पे कुछ संस्थाएं हैं, अगर आप देखेंगे वो क्या करते हैं, ज़्यादा पैसा खुद नहीं खर्चा, छोटे छोटे ऐड चलाते हैं, लेकिन क्वालिटी इतनी अच्छी होती है कि बच्चे उनके प्रोडक्ट लेते हैं, ठीक है, और वो आज रन कर रहे हैं, वो आज नहीं डूबे हैं। कम पैसे उठा के भी वो अच्छा कर रहे हैं। कुछ, कुछ ने तो पैसे उठाए ही नहीं, जैसे आई दृष्टि की हम बात करें, एलन की बात करें, बहुत सारी कंपनियां हैं एडटेक में, ठीक है, हमारे स्टडी ग्लो भी है, हमने एक रुपया कहीं से नहीं उठाया है, ठीक है, और हम कम पैसे में सर्विस देते हैं, इतना अच्छा करते हैं फिर, और इसीलिए हम टिके हुए हैं, क्वालिटी हमने मेंटेन रखी है, ठीक है। तीसरा, तीसरा दोस्तों यहाँ पे क्या है, फ्रेंडली डायरेक्टर। दोस्तों आपने बहुत सारी कंपनी में देखा होगा जो बॉस, बॉसी टाइप का जो कल्चर होता है ना, बहुत खतरनाक होता है। बॉसी टाइप का कल्चर दिखने में तो लगता है स्ट्रिक्टली है, बहुत बढ़िया है, लेकिन ये ले डूबता है कंपनी को। बहुत सारी कंपनियां जो बहुत बड़ी थी, लेकिन छोटे प्लेयर आके उन्हों-, उन्होंने क्या किया, उनको ख़त्म कर दिया। जैसे गूगल आया, याहू को ख़त्म कर दिया, ठीक है। और अभी भी जो कंपनियां हैं जो नहीं बदल रही हैं, जो अपना कल्चर नहीं बदल रही हैं, वो ख़त्म हो जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे दोस्तों, फ्रेंडली डायरेक्टर जो बॉस टाइप के होते हैं, जो अपर लेवल पे हैं, वो हमेशा क्या करते हैं, चीज़ों को डिस्क्लोज रखते हैं, चीज़ों को खुले तौर पे नहीं बताते हैं। फाइनेंशियल प्रॉब्लम भी है तो लोगों को नहीं पता होता है, प्लान खुले तौर पे उनको नहीं पता होता है, उनको एकदम हमेशा अलग थलग रखा जाता है। एक कमरा बना होता है, उस कमरे में बैठे होते हैं, कमरे में सारा काम चल रहा है, लेकिन जो बाहर एम्प्लॉय है न बॉस कभी उनसे कनेक्ट करता है ना कुछ करता है। एक चीज़ के लिए वो कनेक्ट करता है जब उसको उनको डांटना होता है, गलती होती है तो डांटना होता है, बाकी चीज़ों के लिए कभी कोई कनेक्शन नहीं होता है। यहाँ तक कि सलाह भी नहीं लिया जाता है कि उनसे डिस्कशन करें, कुछ बातें करें, ठीक है, कुछ नहीं होता है। और कभी-कभी ये प्रॉब्लम, ठीक है दोस्तों, यहाँ भी आती है कि जो इन्वेस्टर होते हैं, जो शेयर होल्डर होते हैं, उनके साथ भी डिस्कशन नहीं बैठ पाती है। दोस्तों इस आर्टिकल में एक चीज़ बताया गया था हाउसिंग डॉट कॉम के बारे में, उनका भी क्राइसिस दिखाया गया था। तो उसमें हुआ क्या था दोस्तों, उसके जो फाउंडर थे उनकी प्रॉब्लम ही यही थी कि जो उनके इन्वेस्टर जो पैसा डाल रहे थे वो उन्हीं के साथ ढंग से बातें नहीं कर रहे थे, उन्हीं के साथ ढंग से डील नहीं कर रहे थे, ठीक है। बाद में क्या हुआ, इन्वेस्टर ने पैसा डालना ही बंद कर दिया और कंपनी रातों रात वहां पे क्या थी, खत्म हो गई थी, ठीक है। तो ये सारी यहाँ पे प्रॉब्लम होती है कि लोग फ्रेंडली नहीं होते हैं। वहीं पे आप गूगल का कल्चर आप देखें तो वहाँ पे बहुत सारी फैसिलिटीज़ होती है, ठीक है। लोग ऐसा बताते हैं कि वहाँ पे कल्चर बहुत अच्छा है, आप कोई भी चीज़ कर सकते हैं, अपने आइडिया को आप शेयर कर सकते हैं। जो आज के टाइम में जो, अ, कंपनियाँ ग्रो कर रही हैं उनके साथ यही है कि जो पीछे के लोग हैं उनको मौका मिलता है अपनी बातों को रखने का, ठीक है। जैसे मैं स्टडी ग्लो में हूँ तो मुझे बहुत सारे मौके मिलते हैं अपनी बातों को रखने का, कुछ नया, जैसे कोर्स फ्लो का था तो मैंने बताया कि फ्लो का कर सकते हैं, बच्चों को बहुत प्रॉब्लम है, तो सर ने कहा कि हाँ ये सही, सही कह रहे हो तुम, इस कोर्स को हमें लाना चाहिए क्योंकि ये सच में एक प्रॉब्लम है। तो वो चीज़ें हुई।
जाना नहीं अभी,
ठीक है सर, ठीक है, तो वो चीज़ें यहाँ पे हुई, ठीक है। तो ये कल्चर, ठीक है, वो कल्चर हमें क्या करता है, हमें आगे लेके जाता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे वो कल्चर नहीं है। यहाँ तक कि भारत में यहाँ पे बात की गई थी आर्टिकल में, भारत में यही बताया गया जो उनकी वाइफ थी, आप देखेंगे जो पैसा रेगुलेट हो रहा था, वो पैसा जो रेगुलेट हो रहा था किसी को आता पता नहीं था, किसी को कुछ नहीं बताया गया, और उसी पे उनपे, उनके ऊपर केस हुआ है, ठीक है। कोई जो शेयर होल्डर थे उनको तक ये नहीं पता था कि पैसे कहाँ गए, किस काम से गए, ठीक है। एक ओपन बैकग्राउंड होना चाहिए जहां पे खुले तौर पे लोग क्या करें, आपस में एक दूसरे से यहाँ पे बात कर सके। अब दोस्तों यहाँ पे आता है रेगुलरिटीज डिले। आपको पता है दोस्तों, जब कोई कंपनी बड़ी होती है तो वो क्या करते हैं, एक तरीके से अपना ऑडिट भी कराते हैं और अपना दिखाते हैं कि भैया हमने इस साल में कितना कमाया, कितना पैसा हमने मार्केटिंग में खर्च किया, कितना हमने प्रॉफिट में कमाया, कमाया, कितना हमने लॉस में कमाया, ये लोगों को पता होता है, ठीक है। और सेबी भी क्या करता है, इसकी जानकारी करता है। लेकिन ये क्या करते हैं दोस्तों, इसको डिले करते हैं। जैसे Byju's की बात करें तो इन्होंने 18 महीने तक क्या किया था, नहीं दिखाया था, और इसके ऊपर फिर क्या था, गवर्नमेंट ने काफी फटकार भी लगाई थी, ठीक है। इन्वेस्टर को भी गुस्सा आता है कि भैया पैसे तो हमने डाले हैं, पैसा हमारा कहाँ गया, क्या यूज हुआ, ठीक है। और पेटीएम भी यही गलती कर रहा था, ठीक है। ये लोग क्या करते हैं, जो अपना फाइनेंशियल ईयर है उसको दिखाते ही नहीं है, उसको डिले करते हैं, दो-दो साल तक डिले करते हैं। और उस बीच में क्या होता है, अगर शेयर होल्डर को पता भी हो कि हमें पैसे कितने डालने हैं कितने नहीं डालने हैं, उनको पता भी नहीं होता। कभी-कभी दोस्तों क्या होता है, जब पैसे डाले जाते हैं, आप देखेंगे वो स्टेप बाय स्टेप डाले जाते हैं। ऐसा नहीं है कि 100 करोड़ आपने मांगा, 100 करोड़ हम आपको साथ में दे देंगे। पहले वो 10 करोड़ देते हैं, 5 करोड़ देते हैं, थोड़ा-थोड़ा करके देखते हैं, ग्रोथ भी देखते हैं। लेकिन जब उन्हें पता ही नहीं होगा कंपनी की हालत क्या है तो क्या करेंगे, उनके पैसे फंस सकते हैं, ठीक है। यहाँ भी बहुत एक बड़ी प्रॉब्लम होती है, ठीक है। वो एडवाइस भी उनको नहीं मिल पाता है कि लॉस में जा रहे हैं, प्रॉफिट में जा रहे हैं। और दोस्तों यहाँ पे क्या है, स्टॉक बबल। हर कंपनी का मकसद होता है, जो पांचवा पॉइंट है, हर कंपनी का मकसद होता है जल्दी से कंपनी को बड़ा करें, करा करें और जाए हम आईपीओ में। लेकिन दोस्तों आईपीओ में जाना इतना आसान नहीं है। ये जो सेबी बनाया गया था, ठीक है, सेबी, ठीक है, जिसको स्क्रूटनी एंड एक्सचेंज, ठीक है, बोर्ड ऑफ इंडिया कहते हैं, ये क्या करता है, जो स्टॉक मार्केट होता है ना दोस्तों, उसको क्या करता है, काफ़ी अच्छे से रेगुलेट करता है। कहीं गलती ना हो, ठीक है, कुछ गलत कंपनियां उसमें ना जाए, ये सारा कुछ ये क्या करता है, चेक करता है। अब अगर आपको आईपीओ लेना है तो आपकी कंपनी अच्छा काम करनी चाहिए, मतलब वैल्यूएशन वहां की बात नहीं होती है, वहां बात होती है कि आपके प्रोडक्ट की वैल्यू क्या है मार्केट में, जो मार्केट कि लोग उसे कितना पसंद कर रहे हैं, कितना प्रॉफिटेबल है, ये सब चीज़ें वहाँ पे मायने रखती हैं। ताकि जब आप आईपीओ में लेके जाएं तो जो आम आदमी है जो आपके स्टॉक्स खरीदें, ठीक है, तो उनको फायदा हो। कहीं ऐसा ना हो कि वो क्या स्टॉक खरीद लें और पता चले कि उनका लॉस हो जाए। अगर सेबी ना हो, ठीक है, और प्रॉपर स्ट्रिक्ट यहाँ पे रूल्स ना हो, तो कोई भी कंपनी चली जाए, ठीक है, फ्रॉड कंपनियां चली जाएं और उसके बाद वहां पर जाके लिस्ट कर दें और पता चले दिखा दें झूठ मूठ का, ठीक है, वैल्यूएशन बढ़ा दें, ठीक है, डिमांड क्रिएट करके, तो लोगों का पैसा चला जाता है, ठीक है। और यही प्रॉब्लम होती है दोस्तों, जो कंपनियां होती हैं उनका मेन मकसद होता है कि आईपीओ लेके जाएं हम और आईपीओ लेके जाएं, खूब ढेर सारा वहां पे पैसा कमाएं। लेकिन दोस्तों सेबी क्या करता है, उन्हें ऐसे ही नहीं जाने देता है। जब तक आप प्रॉफिटेबल नहीं होंगे, अच्छा खासा काम नहीं कर रहे होंगे, उसका कोई फ्यूचर नहीं होगा, तब तक आप वहां पे नहीं जाएंगे।
और इसी स्टॉक बबल के चक्कर में दोस्तों कंपनियां डूबती हैं, क्योंकि बहुत पैसा बर्न करती हैं, बहुत जल्दी ग्रोथ पाना चाहती हैं और वो खत्म हो जाती है। जाते जाते दोस्तों मैं आपको ये बताऊंगा कि ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ स्टार्टअप करें, बड़ी मतलब प्रॉब्लम ही सॉल्व करें। बहुत बड़ी प्रॉब्लम भी है दोस्तों, उनको हम सॉल्व कर सकते हैं, प्रोडक्ट बना सकते हैं, प्रोडक्ट की भी, प्रोडक्ट भी बिकते हैं। जैसे एप्पल है, ठीक है, वो क्वालिटी की वजह से बिकता है, लोग उसको लेके फील करते हैं, उसकी क्वालिटी को देख के वो लोग, अ, खुश होते हैं। जैसे इंटरटेनमेंट है, नेटफ्लिक्स हुआ, वो तो ऐसा नहीं बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा है, लेकिन वो आपको खुश करता है, आपको प्लेजर देता है, ठीक है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, फैंसी कपड़े हुए, ये सब भी बिजनेस, फूड सेक्टर बहुत बड़ा सेक्टर है, उसमें भी हम कुछ बेहतर कर सकते हैं, मेडिकल सेक्टर में बेहतर कर सकते हैं। सिर्फ प्रॉब्लम छोटी-छोटी लेके और पैसे इस पे लगा के हम बड़ा बिजनेस नहीं कर सकते हैं। जब तक हम ज़मीन को नहीं समझेंगे, ग्राउंड रियलिटी हम नहीं समझेंगे, तब तक चीज़ों को हम बेहतर नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों ये छोटा सा लेक्चर था, अगर आपको अच्छा लगा हो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर जरूर करें, क्योंकि आपको पता है बहुत सारा नॉलेज इसमें आपको मिला होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.